Hello Friends, मैं हूं अविनाश कुमार। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर को लेकर, NOTIFICATION को लेकर। NOTIFICATION हमें फाइनल तौर पर कब तक देखने को मिल जाएंगे, इस वीडियो में हम लोग डेट मंथ के ऊपर भी बात करेंगे और जो चल रहा है यूट्यूब के ऊपर फरवरी के महीने में कितनी सच्चाई है इस वीडियो में, इसके ऊपर भी हम लोग बात कर लेंगे। और ये वीडियो बनाने के मेन पर्पस यही थे कि बहुत सारे आपसे भी कमेंट थे जिसमें कुछ चीज़ों को पॉइंट उल्टे तरीके से आप लोगों ने ले लिया। तो यहाँ पर हम लोगों ने पिछले वीडियो में यही कहा था आपको, जो ई आर एस एस के वैकेंसीज को लेकर बात कही जा रही है ये दो फेजेस में आएंगे और पहले फेजेस में सिर्फ सेवन हंड्रेड, बहुत कम वैकेंसीज, seven thousand eight hundred eight vacancies है। अब इसमें सोच लो आप कितने सब इंस्पेक्टर वैकेंसीज होंगे, बहुत कम वैकेंसीज होंगे। मुश्किल से आपको बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर के जब वैकेंसीज आएंगे उसी में ये वैकेंसीज ऐड की जाएगी। E R A, E R S S के जो वैकेंसीज, इसमें जो सब इंस्पेक्टर के वैकेंसीज होंगे, ये vacancies Bihar police sub inspector के साथ ऐड ऑन होकर आएगा। जो बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर के, बिहार पुलिस एसआई का जो इंतजार कर रहे हैं, यहाँ पर अब ये वैकेंसीज जो अप्रॉक्स रहेंगे ढाई हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज रहेंगे, क्योंकि पहले ही दो तेईस सौ अस्सी वैकेंसीज सब इंस्पेक्टर के आसपास हैं और जिनमें और कुछ vacancies E R S S sub inspector के बढ़ जाएंगे, जो अप्रॉक्स रहेगा दो हज़ार पाँच सौ के आसपास इंस्पेक्टर के वैकेंसीज रहेंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर सेकेंड चरण के ऊपर मैंने हम लोगों ने बात किया था उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठासी। अब तो सेकेंड चरण अप्रूवल मिलेगा, पहला चरण के अप्रूवल हो चुके हैं, पहले चरण के वैकेंसीज आयोग को दे दिए गए हैं। अब आयोग के ऊपर निर्भर करता है कि NOTIFICATION कब आएगा, जो हम लोग आगे बात करेंगे। पर यहाँ पर ई आर एस एस के जो सेकंड चरण है, अब सेकंड चरण में कितने सब इंस्पेक्टर वैकेंसी रहेंगे कोई नहीं जानता। और इसमें सारे के सारे वैकेंसीज उन्नीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस अट्ठासी, ये सारे के सारे सब इंस्पेक्टर भी नहीं रहेंगे। इनमें हर तरह का प-, पोस्ट होंगे, कुछ ऑपरेटर होंगे, कुछ कांस्टेबल ग्रेड के होंगे, कुछ अलग-अलग टेक्नीशियन के तौर पर लिए जाएंगे। तो हर तरह के पोस्ट रहने जा रहे हैं। जो यहाँ पर सेकेंड फेजेस में आप ये देख सकते हैं क्या-क्या चीज़ें, हवलदार, सिपाही, चालक सिपाही, ये सारे वैकेंसीज लिए जाएंगे सेकेंड फेज में। और सेकेंड फेज में ये आपको अठारह सौ उनतीस बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर के ये वैकेंसीज है जिसके लिए आप इंतजार कर रहे हैं, जिसके लिए आप चाहते हैं। तो ये सेकंड फेजेस में आएंगे। और सेकंड फेजेस आपको जब भी मान के चलो तो दो हज़ार चौबीस मिड से स्टार्ट होगा। यही बात मैंने पिछले वीडियो में कहा था। अब आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप इस चीज़ को कैसे लेते हो। आप पूरी तरह से डिपेंडेंट हो जाना चाहते हो कि पूरी तरह से आप सिर्फ इन्हीं चीज़ों के ऊपर अब ध्यान देनी है कि आ जाएगी वैकेंसी, उससे बेटर ऑप्शन है। हमारे पास बहुत सारे और ऑप्शन आ रहे हैं। हमारे पास एसएससी के थ्रू दो हज़ार अप्रैल के महीने में भी आज सीजीएल की वैकेंसीज आ जाएंगे, उनके ऊपर भी उतना ही ध्यान देने की ज़रूरत है। जब आपके पास ऑफिशियल तौर पर NOTIFICATION आ जाएंगे, ऑफिशियल तौर पर आपके सामने सारी चीज़ें कैबिनेट भी मंजूरी दे दी दे दिए जाएंगे, तब आप इस चीज़ को आप उम्मीद करके रखना रखना सही होगा। पर अभी के लिए ये सेकंड फेजेस के वैकेंसीज ना के बराबर मान के चलो कि सेकंड फेजेस के कोई वैकेंसीज भी है। और इस बार जो ई आर एस एस के जो वैकेंसीज के लिए इंतजार कर रहे हैं फर्स्ट फेजेस के, ज़्यादा वैकेंसीज नहीं होंगे, ढाई सौ से तीन सौ के बीच में आपका इंस्पेक्टर के वैकेंसीज रहेंगे जो बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर के साथ ऐड ऑन होकर आएंगे, जिसके लिए आपको इंतजार करना होगा। और पहले भी मैंने कहा कि कम से कम आपके इंतजार जो जाएंगे, मार्च के महीने आपका किस्मत साथ रहता तो मार्च के महीने में या अप्रैल के महीने में ही आप उम्मीद कर सकते हैं, इससे पहले कोई भी उम्मीद नहीं है। जो यानी जो लोग आपको बता रहे हैं कि फरवरी उनतीस नहीं बाईस या तेईस फरवरी की बात चल रही है, अब कितने दिन बाकी किए हैं, आज तेरह फरवरी हो चुके हैं, दस दिन के बाद आपको खुद क्लियर हो जाओगे कि क्या लोग जो बातें कर रहे थे वो बातें कितने सही है। यदि तेईस फरवरी तक आपके आ जाते बहुत वेल एंड गुड, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, अच्छी बात है कि वैकेंसीज आ जाए। पर वैकेंसी तेईस फरवरी तक जो बातें किए जा रहे हैं वहाँ पर उनकी अपनी जो थोड़ी बहुत आ, पैसे मिल जाते हैं, हर जगह ऑनलाइन हर कोई स्टार्ट कर सकता है, हम आप जो भी चाहें, व्हाट्सएप ग्रुप एक्स्ट्रा इंस्टॉल करना है, टेलीग्राम ग्रुप इंस्टॉल करना है, रोज एक सेट प्रैक्टिस सेट बना देनी है और उस प्रैक्टिस सेट को आप बेचते जाए तो बहुत सारा बिजनेस मॉडल है आज के समय में। पहले के समय तो है नहीं कि बिजनेस मॉडल बहुत कम है, अब हमारे पास हज़ारों ऑप्शन खुले हुए हैं, पर यहाँ पर इन सभी चीज़ों से बचना है। जितने भी आप देख रहे हो, जितना एनर्जी लोग प्रैक्टिस सेट में लगाने में लगाते हैं, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करें आप। फैक्चुअल आप कितना भी रट्टा मार लें, ये आपको सिर्फ प्री एग्जाम क्लियर करने के लिए, मेंस एग्जाम के फिजिकल तक जाने के लिए फैक्ट आप रट्टा मार के जा सकते हो। पर जब बात आएगी मेरिट के लिए ना, तो मेरिट में आपका कॉन्सेप्ट काम आएगा, क्योंकि आपको हर एग्जाम में दस क्वेश्चन कम से कम ऐसे आ जाते हैं जहां पर आपको कॉन्सेप्ट काम आता है। अब ये दस क्वेश्चन जो लोग अटेम्प्ट कर कर आते हैं उन्हीं का मेरिट बनता है। आप पचपन आप अटेम्प्ट सब कोई कर कर आ जा रहा है, पर पचपन में जो पैंसठ पहुंचाता है अपना स्कोर को, उन्हीं का मेरिट बनता है, ना कि पचपन वाले के मेरिट बनते। पचपन वाले के सिर्फ संतावना पुरस्कार मिलता है कि हाँ हमने रनिंग भी किया है, हमने फिर इस, इसके लिए मेडिकल में भी गए, बस संतावना पुरस्कार के अलावा कुछ ज़्यादा नहीं मिलेंगे। इससे बेटर ऑप्शन है कि अपने प्रिपरेशन के ऊपर ध्यान दें, जो जितना हो सके फरवरी के महीने में जो बताया जा रहा है ये पिछले साल से चल रहा है, आपको इंतजार करने पड़ेंगे। मार्च आपका किस्मत सही रहा तो मार्च अप्रैल के, के महीने में आपका वैकेंसीज आ जाएगा, नहीं सही रहा तो आगे तक भी इंतजार करना पड़ेगा। पर अभी के हिसाब से बात करें, अभी के अकॉर्डिंग जो अपडेट मिल रही है, मैक्सिमम जो लेट चला जाएगा अप्रैल के महीने तक आपको इंतजार करने पड़ेंगे। अप्रैल में मैक्सिमम चांसेस रहेंगे कि बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर अप्रॉक्स ढाई हज़ार के आसपास वैकेंसीज रहेंगे।
जिसमें ईआरएसएस के वैकेंसीज रहेंगे और बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर के जो वैकेंट पोस्ट पहले से है, कोई नए वैकेंसीज की बात नहीं की जा रही है, कोई नए पोस्ट नहीं सृजन किए गए, जो पहले से वैकेंट पोस्ट है उन्हीं वैकेंसीज को लाया जाएंगे। लगभग ढाई हज़ार के आसपास बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर के वैकेंसीज बीपीएसएससी के द्वारा आएंगे, जिसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। उम्मीद करता हूँ जितने भी डाउट थे पिछले वीडियो में रह गए थे और जल्दबाजी में कभी-कभी आ, कुछ चीज़ों के ऊपर एक्सप्लेन नहीं करता हूँ, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, पर वहाँ पर मेरा एक्सप्लेन करना था इस फेजेस के ऊपर जो आ, लोगों के द्वारा मैनिपुलेट करके बताया जा रहे थे कि आपको इतनी अच्छी खबर है, और ऐसा होता नहीं है। असल मायने में जब वैकेंसीज आपके ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाए वही आपके काम का है। उसके बैकग्राउंड में उसके पीछे बहुत सारे काम चलते रहते हैं और वो उस काम में शायद आपका एज भी आज चला जाए। जो लोग वैसे करने जो 35 के आसपास होंगे, दो साल के बाद उनका एज चला जाएगा, तो ई आर एस के सेकंड फेज से उनका कोई मतलब ही नहीं रह जाता। ई आर एस के सेकंड फेज स्टार्ट ही होंगे दो हज़ार पच्चीस चौबीस के मिड से या लास्ट से स्टार्ट होंगे, तो कोई मतलब भी इनके लिए नहीं रह जाएगा। तो इसीलिए बोल रहा था कि हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है और उतना समय आपके पास नहीं है, जितना हो सके जितना जल्दी अपना एक सीट कैप्चर करना है, अपना एक सीट आ, पकड़ कर बैठ जाना है कि भैया ये सीट तो मैं जाने नहीं दूंगा। यदि आप ये सोच के चलोगे तो आसानी से आपका काम बन जाएगा। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही और यही था। लगातार जो आपके कमेंट मैंने पढ़े हैं उसके लिए मैंने सोचा कि एक बार बात कर लेनी चाहिए फिर से, तो ज़्यादा इंतज़ार नहीं करने पड़ेंगे। जहाँ तक आपका सही रहता है तो अप्रैल में नोटिफिकेशन आ जाएंगे, पर जो फरवरी के महीने के बात कर रहे हैं, जो भी लोग बात कर रहे हैं, पूरी तरह से बेसलेस है और जहाँ तक उम्मीद लगता है ऐसा कहीं भी कोई भी जानकारी नहीं है कि फरवरी में कोई Bihar police sub inspector notification आ रहा है, कोई भी जानकारी नहीं है। और रही बात ईएसआई का, तो ईएसआई भी शायद एक ही समय में आ जाए, दस पंद्रह दिन के गैप में, क्योंकि कई बार हम लोग ने आयोग के पैटर्न भी देखा, नोटिफिकेशन एक ही साथ तीन चार एक महीने के गैप में सारे नोटिफिकेशन आ जाते हैं, तो ऐसा भी हो सकता है जो हमें आगे चलकर ही पता चलेगा। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।